Hello friends, welcome to my channel. तो आज जब हम लोग जानने वाले हैं फ्रेंड्स एक सोलर सेटअप के बारे में। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि हमने और एक सोलर सेटअप इंस्टॉल किया है जो कि हंड्रेड वाट का है। तो आप ये देख रहे हैं, ये है फ्रेंड्स सोलर पैनल्स और फ्रेंड्स ये पैनल्स है दोनों। फ्रेंड्स ये अलग पैनल्स है, फोर्टी वाट और फोर्टी वाट है। फ्रेंड को मैंने सीरीज़ में किया है जिससे मैं मेरी बाइक की बैटरी चार्ज करता हूँ। तो फ्रेंड्स ये पैनल हमारे इसमें नहीं है फ्रेंड्स, ये दो पैनल अलग है। ये दोनों पैनल फ्रेंड्स यूटीएल कंपनी के हैं, इन दोनों को मैंने सीरीज़ में किया है फ्रेंड्स, जिससे मुझे 45 वोल्ट्स आते हैं और जिससे मैं मेरी फ्रेंड्स 40 वोल्ट्स आते हैं, 40 टू 45 वोल्ट, जिससे फ्रेंड मैं मेरी बाइक ई बाइक के बैटरी चार्ज करता हूँ। तो फ्रेंड्स ये पैनल अलग है। और फ्रेंड्स ये जो पैनल दिख रहा है आपको एक दो तीन फ्रेंड, ये पैनल हमारा मतलब हमने इनको पैरेलल में किया है। फ्रेंड्स ये फिफ्टी वाट का पैनल है कि जो कि जून सोलर की तरफ से आता है, आप देख सकते हैं जून सोलर का पैनल है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स एक फोर्टी वाट का पैनल है फ्रेंड्स जो कि एक लोकल कंपनी का है, शिव कंपनी का है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स ये एक टेन वाट का पैनल है फ्रेंड, आप देख सकते हैं ये टेन वाट का पैनल है। तो इन सब इन सबको मैंने फ्रेंड पैरेलल में किया है, जैसे friend fifty plus forty percent तो टोटल होता है फ्रेंड हंड्रेड वाट। तो फ्रेंड्स हमारा हंड्रेड वाट का सेटअप है फ्रेंड, आप देख सकते हैं। और फ्रेंड्स ये पैनल अलग है फ्रेंड्स, तो ये तीन पैनल को हमने पैरेलल में किया है, जिससे कि हमें हंड्रेड वाट मिलते हैं फ्रेंड्स, और जिससे जो हमारे फ्रेंड्स वोल्टेज से मेरे पर एम्पियर बढ़ जाते हैं फ्रेंड्स पैरेलल पैरेलल कनेक्शन में। तो फिर फ्रेंड्स इससे मुझे पीक में फ्रेंड्स लगभग मतलब साढ़े पाँच से छः एम्पियर आते हैं फ्रेंड्स। मतलब अगर बहुत अच्छे सनलाइट है तो five point five to five point eight या फिर सिक्स एम्पियर फ्रेंड टच करा देता है मुझे ये मुझे पैनल फ्रेंड। और फ्रेंड अब बात करें फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, फ्रेंड्स ये मैंने यहाँ पर वायर साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो फ्रेंड देखिए फ्रेंड यहाँ पर मैंने 1.5 स्क्वायर एम का वायर यूज़ किया है, जो कि एसी वायर है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। और फ्रेंड्स ये वायर मैंने यूज़ किया है फ्रेंड्स हैवेल्स कंपनी का वायर है ये। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये मैंने वायर यूज़ किया है जो कि 1.5 स्क्वायर एमएम का वायर है, एसी वायर के। क्योंकि अगर फ्रेंड्स आपका सेटअप अगर 100 वाट के ऊपर है तो फिर फ्रेंड्स आपको, अगर फ्रेंड्स आपका सेटअप अगर फ्रेंड्स मानिए डेढ़ सौ वाट के ऊपर है तो फिर फ्रेंड्स आपको 2.5 स्क्वायर एमएम का वायर यूज़ करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपका सेटअप 100 वाट के अंदर है या फिर 100 वाट का है तो friend 1.5 square M wire enough है फ्रेंड, कोई कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और फ्रेंड्स मैं डिस्टेंस की बात करूँ फ्रेंड्स तो मेरा 10 मीटर का डिस्टेंस है फ्रेंड, मुझे 10 मीटर लगा है रेड वायर और 10 मीटर लगा है ब्लैक, मतलब फ्रेंड दस दस मीटर, दस मीटर पॉजिटिव लगा है पॉजिटिव के लिए और 10 मीटर फ्रेंड नेगेटिव के लिए लगा है। तो फिर मैंने ये वायर यूज़ किया है। फ्रेंड्स अगर आपका सेटअप भी अगर फ्रेंड सौ वाट के नीचे होता है वन पॉइंट फाइव स्क्वायर का वायर यूज़ कीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये वायर गया है फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स ये वायर मेरे घर के नीचे गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्रेंड्स ये वायर मेरे घर के नीचे गया है। तो फिर हम हम नीचे जाके देखते हैं फ्रेंड्स कि हमने बैटरी कौन सी यूज़ की है और फ्रेंड्स हम इसे कितना कितना लोड चला सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हम हमारे घर के नीचे आ चुके हैं और देख सकते हैं फ्रेंड्स ये मेरा वायर आ रहा है। फ्रेंड्स एक जो केबल है ब्लैक कलर का, फिर वो मेरे वाईफाई का वायर है। और फ्रेंड्स ये जो देख रहे हैं येलो कलर का वायर, फ्रेंड्स ये हमारा सोलर का वायर है। तो फ्रेंड्स वो जो मेरा येलो कलर का वायर देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पर एक सोलर चार्ज कंट्रोलर यूज़ किया है फ्रेंड, जो कि टेन एम्पियर में है फ्रेंड्स। सन कार्ट कंपनी का ये सोलर चार्ज कंट्रोलर है फ्रेंड, आप देख सकते हैं। और ये हमारे बैटरी को चार्ज कर रहा है फ्रेंड्स फिलहाल। और देख सकते हैं फ्रेंड्स ये हमारे कंट्रोलर का वायर है फ्रेंड, इसके अंदर मैंने सोलर पैनल का वायर कनेक्ट किए है, उसके बाद फिर हमारे बैटरी का वायर कनेक्ट किए और फ्रेंड्स आखिर में मेरा एक डीसी लोड है जो कि बारह वोल्ट का लाइट है फ्रेंड तीन वाट में, वो फिर मैंने कनेक्ट किया है इसके अंदर लोड के लिए। और फ्रेंड्स अब बात करें हम बैटरी की, तो फ्रेंड मैंने बैटरी यूज़ की है लिवगार्ड कंपनी की बैटरी फ्रेंड, जो कि थर्टी टू एम्पियर की बैटरी है फ्रेंड्स। मैंने इसके अंदर इसको बॉक्स में रखा है फ्रेंड्स, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप इसे ओपन होगा तो फ्रेंड्स धूल में गंदी हो जाएगी फ्रेंड्स। इसका टर्मिनल में फ्रेंड्स आपको कोरोजन देखने मिल सकता है, इसलिए फ्रेंड मैंने इसको बॉक्स के अंदर रखा है फ्रेंड्स। बाकी फ्रेंड मैंने ये बैटरी मेरे बहुत बार मैंने वीडियो में बता चुका हूँ फ्रेंड्स कि बैटरी कैसी है और मेरे हर वीडियो में मैंने इसी बैटरी को यूज़ किया है फ्रेंड्स, इसलिए मैंने इसको बॉक्स में लेकर रखा है फ्रेंड्स। और थर्टी टू एम्पियर की बैटरी है फ्रेंड, लीवर की कार बैटरी है फ्रेंड्स, ये मैंने ये यूज़ किया फ्रेंड यहाँ पर। और फ्रेंड्स अब बात करें हम इन्वर्टर के फ्रेंड्स, तो मैंने यहाँ पर इन्वर्टर जो यूज़ किया है फ्रेंड्स वो एक यूपीएस यूज़ किया है मैंने फ्रेंड्स। यूपीएस को मैंने थोड़ा मॉडिफाई किया है फ्रेंड्स। इसके अंदर जो वायर थे मैंने एक्सटेंड किया है फ्रेंड्स, और यहाँ पर मैंने इसके अंदर फ़ैन अटैच किया है फ्रेंड्स, जिससे कि जो फिर हमारे यूपीएस है वो इन्वर्टर पर वर्क कर सके फ्रेंड्स। फ्रेंड हम बात करें हमारे पीक लोड के फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये जो यूपीएस है फ्रेंड्स ये हमें कंटिन्यू फ्रेंड तीन सौ वाट का पीक लोड दे सकता है फ्रेंड, लेकिन इसको आप लॉन्ग समय तक यूज़ मत करना तीन सौ वाट को, वरना फ्रेंड्स इसके अंदर जो वाइंडिंग है फ्रेंड्स वो खराब, वो चिपक सकती है, जल जल सकती है फ्रेंड्स, या फिर जो इसके अंदर पीसीबी कंपोनेंट्स है फ्रेंड वो खराब हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप इसको कंटिन्यूस यूज़ करना चाहते हो फ्रेंड्स तो आप इसको सौ डेढ़ सौ वाट के अंदर रखिए फ्रेंड, मैं कहता हूँ डेढ़ सौ वाट के अंदर रखिए फ्रेंड्स। तो फिर फ्रेंड्स आराम से आप इसको सात घंटे आठ घंटे चला सकते हो, क्योंकि फ्रेंड्स हमने इसके अंदर फ़ैन अटैच किया है, कूलिंग फ़ैन, सीपीयू का फ़ैन, तो फिर फ्रेंड्स ये लॉन्ग लास्टिंग चल सकता है। और फ्रेंड्स आपको भी इसके अंदर फ़ैन अटैच करना है, क्योंकि क्योंकि अगर आप फ़ैन अटैच नहीं करोगे तो फिर इसके अंदर बहुत ज़्यादा हीट अक्यूमुलेट होगी फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स अगर हीट अक्यूमुलेट हो गई तो ये यूपीएस जो है ये लॉन्ग लास्टिंग नहीं रहेगा। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको इसके अंदर फ़ैन अटैच ज़रूरी करना है। अगर आपका लोड पचास वाट के ऊपर है, फिफ्टी वाट के ऊपर है तो आपको फ़ैन अटैच करना है। और अदरवाइज़ अगर, अगर आपका लोड फिफ्टी वाट के नीचे है तो आपको फ़ैन अटैच करने की ज़रूरत नहीं है, पर लेकिन अगर आपका लोड फिफ्टी वाट के ऊपर है तो आपको फ़ैन अटैच ज़रूरी करना है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स अब हम बात करें तो ये, ये हमारा यूपीएस है फ्रेंड्स, और ये हमारी बैटरी है, और ये हमारा कंट्रोलर है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स इसके पीछे से फ्रेंड मैंने यूपीएस के पीछे से एक वायर कनेक्ट किया है, हम देख सकते हैं मैंने एक बोर्ड है उसके लिए मैंने वायर कनेक्ट किया है। और फ्रेंड्स ये मेरा बोर्ड के वायर जा रहे हैं फ्रेंड्स, और देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक बोर्ड यूज़ किया है, आप देख सकते हैं। ये मेरा इन्वर्टर का बोर्ड फ्रेंड, जो कि इन्वर्टर से मुझे पावर आती है फ्रेंड, फ्रेंड्स यहाँ के ऊपर मैंने इस ये, ये जो प्लग है फिर मैंने इन्वर्टर के पीछे प्लग इन किया है, और यहाँ से मुझे इन्वर्टर का बोर्ड आता है। फ्रेंड मैं चाहूँ तो इसके ऊपर तीन सौ वाट का कोई भी लोड रन कर सकता हूँ फ्रेंड। और फ्रेंड्स मैं इसके ऊपर लैपटॉप चार्जिंग करता हूँ दिन भर, phone charging, smartphone charging, LED TV. फिर आप इसका मतलब जो भी तीन सौ वाट तक का आप में जो भी लोड दोगे फ्रेंड चला देगा, inductive, conductive, resistive, no matter. इसके ऊपर आप सीलिंग फैन भी जा सकते हो, देख सकते हैं ये जो सीलिंग फैन है फ्रेंड ये भी चल जाएगा, इसके ऊपर कोई दिक्कत नहीं होगी। क्योंकि फ्रेंड्स ये जो यूपीएस होता है फ्रेंड्स ये हमारे इंडक्टिव, कंडक्टिव, रेजिस्टिव तीनों को सपोर्ट करता है। कन्वर्टर बॉक्स नहीं करेगा फ्रेंड, लेकिन यूपीएस करेगा। तो फ्रेंड्स अगर आपका भी बजट बहुत कम है फ्रेंड्स और आपको भी अच्छा सेटअप लगाना है फ्रेंड्स, सस्ता सेटअप लगाना है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आप ये सेटअप लगा सकते हो फ्रेंड्स। थर्टी टू एम्पियर की बैटरी है फ्रेंड्स, और हमने हंड्रेड वाट का पैनल यूज़ किया है। तो क्या फ्रेंड्स हमारी बैटरी दिन भर में आराम से चार्ज भी हो जाएगी फ्रेंड्स, और हमें साथ में बैकअप लोड भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स हम, क्योंकि फ्रेंड थर्टी टू एम्पियर की बैटरी चार्ज करने के लिए हमको सेवेंटी वाट का पैनल चाहिए फ्रेंड्स सिर्फ बैटरी चार्ज करने के लिए। और फ्रेंड हमने हंड्रेड वाट का पैनल यूज़ किया, साथ में हम तीस वाट तक का डीसी लोड कोई भी साथ में चला सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड इसीलिए मैं कहता हूँ फ्रेंड आपको जो भी बैटरी पैनल यूज़ करना है फ्रेंड आपको बैटरी से डबल करना है, साथ में थोड़ा एक्स्ट्रा करना है जिससे कि आप लोड चला सकते हो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर आपको भी ऐसा सेटअप यूज़ करना है तो आप यूज़ कर सकते हो फ्रेंड। मैं पर्सनली सेटअप यूज़ कर रहा हूँ, इससे फ्रेंड्स आपको मतलब अच्छा खासा लोड चला सकते हो फ्रेंड्स। स्मार्टफोन चार्जिंग हो जाएगा आपका, लैपटॉप चार्जिंग, टीवी, मतलब फ्रेंड तीन सौ वाट है फिर द, द, जो भी लोड होगा वो चल जाएगा फ्रेंड, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये सेटअप लगाना है तो फ्रेंड्स आप इसको लगा सकते हो फ्रेंड। मैंने जो जो कंपोनेंट उसके मैं बता दिया फ्रेंड्स आपको। और फ्रेंड्स हम इसकी प्राइस की बात करें फ्रेंड्स तो ये फ्रेंड्स सेटअप फ्रेंड्स आपको छः हज़ार के अंदर मिल जाएगा फ्रेंड्स। ये जो सेटअप है आपको छः हज़ार के अंदर आराम से मिल जाएगा फ्रेंड्स। क्योंकि हम अगर हम हम सब कॉस्ट की बात करें फ्रेंड्स तो जो सोलर पैनल है फ्रेंड्स फ्रेंड्स जून सोलर का पैनल मुझे मुझे मैंने सेल में लिया था फ्रेंड्स तो मुझे पड़ा लगभग दो हज़ार रुपये में फ्रेंड्स। फ्रेंड फोर्टी वाट का पैनल मुझे पड़ा है लगभग बारह सौ रुपये में फ्रेंड्स। और फ्रेंड ये जो बैटरी है फ्रेंड्स ये मुझे पड़ी है तीन हज़ार रुपये में और यूपीएस पड़ा है पाँच सौ रुपये में फ्रेंड। मैंने सेकंड हैंड यूपीएस लिया था, उसको मैंने मॉडिफाई किया है, आपको भी ऐसे यूपीएस लेना है। और फ्रेंड्स सोलह चार्ज कंट्रोल मुझे पड़ा है फ्रेंड्स साढ़े चार सौ रुपये में। तो फ्रेंड्स साढ़े छः से छः साढ़े छः हज़ार फ्रेंड आपका कंप्लीट सोलर सेटअप बन जाएगा फ्रेंड्स। और फ्रेंड ये सोलर सेटअप आप लगा सकते हो फ्रेंड, इससे आपकी बिजली भी सेव होगी, इलेक्ट्रिसिटी भी सेव होगी फ्रेंड्स, और आपका रिक्वायरमेंट फुलफिल हो जाएगी। तो अगर आपको ये सेटअप लगाना है तो डेफिनेटली लगा सकते हो, और अगर आपको कोई भी क्योरी है सेटअप के लिए तो मुझे आप पूछ सकते हो। और गाँव में जो लोग रहते हैं उन लोगों के लिए सेटअप बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, क्योंकि फ्रेंड्स वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, लेकिन ये सेटअप आपकी इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायरमेंट को फुलफिल ज़रूर कर देगा, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। तो अगर आपको भी सेटअप लगाना है तो लगा लीजिए, और आपको कोई भी क्वेरी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो फ्रेंड्स आप। फ्रेंड्स हमारा वन थाउजेंड सब्सक्राइबर का गोल है। फ्रेंड्स आप लोग वीडियो देखते हो पर सब्सक्राइब नहीं करते, लाइक नहीं करते, तो प्लीज़ मेरी आपको रिक्वेस्ट है वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए ऐसे ही सोलर और इलेक्ट्रिक वीडियो देखने के लिए। तब तक के लिए बाय।